TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Canadian सूबे ओंटेरियो में एक बार फिर कोरोना केसेस में इजाफा। सूबे के स्कूलों में एक माह के दौरान कोरोना के सबसे ज़ायद केसेस रिपोर्ट। सरकारी स्कूलों में एक ही दिन में 128 केसेस सामने आ गए। कैनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में सैलाब से तबाही, अट्ठारह हज़ार से ज़ायद अफराद फंस गए। वफाकी हुकूमत की जानिब से सूबे की मदद के लिए टीमें भेज दी गईं। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी, मरीजों की मजमूई तादाद सत्रह लाख उनसठ हज़ार पाँच सौ साठ तक जा पहुँची। हलाकतें उनतीस हज़ार चार सौ बासठ हो गईं। भारतीय वज़ीर आज़म ने किसानों के सामने घुटने टेक दिए। मोदी का मुतनाज़ ज़री कवानीन वापस लाने का ऐलान। भारतीय हुकूमत को मुतनाज़ इकदाम पर इंसानी हुकूक की तंजीमों के दबाव का सामना था। अमरीकी सदर का चीन में सुरमई ओलंपिक्स के सियासी और सिफारती बायकॉट का इंदिया। अमरीका इफ्तिताही तकरीब में अपना हुकूमती वफ्द नहीं भेजेगा, ताहम अमरीकी एथलीट इवेंट में शरीक होंगे। दुनिया भर में 25 करोड़ चौंसठ लाख छिहत्तर हज़ार से ज़्यादा अफराद कोरोना से मुतासर। मूज़ी वायरस से अमवात इक्यावन लाख पचास हज़ार तीन सौ इकसठ हो गई, जबकि तेईस करोड़ सोलह लाख चौरासी हज़ार नौ सौ तीन कोरोना मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
कनाडा के सूबे ओंटेरियो में एक बार फिर कोरोना वायरस में इजाफा देखने में आ रहा है। सूबे में एक ही दिन में सरकारी स्कूलों में 128 कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा के सूबे ओंटारियो में एक बार फिर कोरोना वायरस में इजाफा देखने में आ रहा है। सूबे में एक ही दिन में सरकारी स्कूलों में 128 नए कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए, जो कि गुज़िश्ता एक माह के दौरान एक ही दिन में केसेस की सबसे ज़्यादा तादाद है। वज़ारत तालीम का कहना है कि 110 केसेस तलबा और 16 अमले में पाए गए, जबकि दो दीगर केसेस की वाबस्तगी ज़ाहिर नहीं की गई। ये ऑन्टेरियो के स्कूलों में 6 अक्टूबर के बाद से एक दिन में सबसे ज़्यादा इजाफा है, जब एक सौ तिहत्तर नए केसेस रिपोर्ट हुए। सूबे के चार हज़ार आठ सौ चवालीस पब्लिक फंडेड स्कूलों में से पाँच सौ अट्ठावन स्कूलों में अब कोविड नाइन्टीन का कम अज़ कम एक फ़आल केस है और चार स्कूल बंद हैं, जिनमें जीटीए के तीन स्कूल भी शामिल हैं। नए केसेस सूबे के इन्फेक्शन का 24 फीसद हैं। सितंबर 2021 के आगाज़ से सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले अफराद पर मुश्तमिल कोविड नाइन्टीन के पाँच हज़ार नौ सौ बानवे तस्दीक शुदा केसेस हो चुके हैं।
कनाडा के सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में हंगामी इमदाद फराहम करने वाले इदारों के अहलकार सैलाब में फंसे अट्ठारह हज़ार अफराद तक रसाई की कोशिश कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा के सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में हंगामी इमदाद फराहम करने वाले इदारों के अहलकार सैलाब में फंसे अट्ठारह हज़ार अफराद तक रसाई की कोशिश कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर बराए हंगामी सूरत हाल बिल ब्लेयर ने सहाफ़ियों को बताया कि सूरत हाल अब भी संगीन है, ताहम इसमें कुछ बेहतरी आई है। हुकूमत ने फ़िज़ाइया के सैकड़ों अहलकार ब्रिटिश कोलंबिया भेजने का वादा किया था, जिनमें से कई अहलकार पहुँच चुके हैं। सैलाब ने अमरीका के दारुल हुकूमत वाशिंगटन को भी मुतासिर किया है और सदर जो बाइडन ने कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो से मुलाकात से पहले निशानदही की थी कि हम कुछ अरसे से अच्छे दोस्त हैं। हम दोनों को ही ब्रिटिश कोलंबिया और पैसिफिक नॉर्थ वेस्ट में तूफ़ान और सैलाब से मुतासरा ख़ानदानों का ख्याल है। दूसरी जानिब कैलगरी में एमरजेंसी हुक्काम का कहना है कि वो सैलाब से मुतासरा सूबे में इमदाद भेजने के मुंतज़िर और तैयार हैं। सिटी ऑफ कैलगरी के मुताबिक ये टीम एक सौ पचास से ज़ायद रज़ाकार रेस्क्यू माहिरीन, तिबी अमले, स्ट्रक्चरल इंजीनियर्स, मवासलात और लॉजिस्टिक्स के माहिरीन और कमांड स्टाफ पर मुश्तमिल है और मुख्तलिफ़ किस्म के मुतालबाती आफात और बचाव के हालात से निमटने की सलाहियत रखती है। हुक्काम का कहना है कि जब उन्हें दरख्वास्त मौसूल होगी तो हम ज़रूरत के मुताबिक मदद के लिए इंतहाई तेज़ी से मुतहर्रिक होने के लिए तैयार होंगे।
कनाडा में ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद छः लाख नौ हज़ार चार सौ उनतीस तक जा पहुँची है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी देखने में आ रही है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद सत्रह लाख उनसठ हज़ार पाँच सौ साठ तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें उनतीस हज़ार चार सौ बासठ हो गईं। मुल्क भर में सत्रह लाख छः हज़ार पाँच सौ चौवन से ज़ायद मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद छः लाख नौ हज़ार चार सौ उनतीस तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद नौ हज़ार नौ सौ पचपन है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद चार लाख छत्तीस हज़ार आठ सौ चार है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार पाँच सौ साठ तक जा पहुँची है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है। सूबे में तीन लाख इकतीस हज़ार दो सौ चौदह अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि तीन हज़ार दो सौ नौ अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद दो लाख चौदह हज़ार एक सौ पचास है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद दो हज़ार दो सौ नब्बे है।
भारतीय वज़ीर आज़म मोदी ने एहतजाजी किसानों से मुआफ़ी मांगते हुए मुतनाज़ कवानीन वापस लेने का ऐलान कर दिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
भारतीय वज़ीर आज़म मोदी ने एहतजाजी किसानों से माफ़ी मांगते हुए मुतनाज़ कवानीन वापस लेने का ऐलान कर दिया। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने किसानों के सामने घुटने टेक दिए। कौम से ख़िताब में मोदी ने न सिर्फ मुतनाज़ ज़रई कवानीन वापस लेने का ऐलान किया, बल्कि आवाम से माफ़ी भी मांगी। कहा कि किसानों से दरख्वास्त है एहतजाज ख़त्म कर दें। मुतनाज़ कवानीन वापस लेने पर भारतीय वज़ीर आला पंजाब कैप्टन अमरिंदर सिंह ने मोदी का शुक्रिया अदा किया, जबकि मुत्तहिदा किसान मोर्चा के रहनुमाओं ने किसान मुखालिफ कवानीन की वापसी के ऐलान को तारीख़ी कामयाबी करार देते हुए कहा कि कानून वापस लेने के पार्लिमानी अमल के मुकम्मल होने का इंतज़ार करेंगे। गुज़िश्ता बरस मोदी हुकूमत ने भारतीय पार्लिमान से ज़राअत के मुतालिक तीन बिल पास करवाए थे, जिनमें पहला ज़रई पैदावार तिजारत और कॉमर्स कानून दो हज़ार बीस था, जबकि दूसरे को किसान की तरक्की और तहफ़्फ़ुज़ का नाम दिया गया। तीसरे ज़रई कानून में ज़रूरी अशिया से मुतालिक तरमीम की गई थी, जिस पर पूरे भारत में किसान सरापा एहतजाज बन गए थे। किसानों का मौक़िफ़ था कि ये कवानीन उनके मुआशी इस्तेहसाल का सबब बनेंगे। भारतीय किसानों की तहरीक की कामयाबी की बड़ी वजह उनका पुरअमन एहतजाज था। मोदी हुकूमत ने तमाम तर रियासती हथकंडे अपनाते हुए ताकत का भरपूर इस्तेमाल किया। लातादाद सिखों को गिरफ्तार किया गया। जेलों में गैर इंसानी सलूक मोदी हुकूमत का मशग़ला रहा, जिसकी भारतीय सिविल सोसाइटी समेत तमाम तबकों की जानिब से भरपूर मजम्मत की गई। अखलाकी जवाज़ खोने पर नरेंद्र मोदी को आलमी सतह पर भी शदीद शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा।
अमरीकी सदर बाइडन ने चीन से अदावत के सबब बीजिंग सुरमई ओलंपिक्स के सियासी और सिफारती बाइकॉट का इंदिया दे दिया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सदर बाइडन ने चीन से अदावत के सबब बीजिंग सरमाई ओलंपिक्स के सियासी और सिफारती बायकॉट का अंदिया दे दिया। वाशिंगटन में कैनेडियन वज़ीर आज़म के हमरा गुफ्तगू करते हुए सदर बाइडन ने कहा कि वो बीजिंग सरमाई ओलंपिक्स की सियासी और सिफारती बायकॉट पर गौर कर रहे हैं। बायकॉट की सूरत में अमरीका इफ्तिताही तकरीब में अपना हुकूमती वफ्द नहीं भेजेगा, ताहम अमरीकी एथलेट इवेंट में शरीक होंगे। सुरमई ओलंपिक्स 2022 आइंदा फरवरी में चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग में शेड्यूल है। चीन और अमेरिका के माबैन कशीदगी आलमी सियासत में असर नफूज़ के मुकाबले के बायस बढ़ती जा रही है। चीन अमेरिका को मुआशी मैदान में शिकस्त दे चुका है। ब्लूमबर्ग के मुताबिक दुनिया भर की दौलत सन 2000 में एक सौ छप्पन ट्रिलियन डॉलर थी, जो अब बढ़कर 514 ट्रिलियन डॉलर तक पहुँच चुकी है, जिसमें चीन का सबसे ज़्यादा एक बटा तीन फ़ीसद हिस्सा है। चीन की मजमूई मुआशी मालियत एक सौ बीस ट्रिलियन डॉलर है, जबकि अमेरिका अपनी ख़राब मुआशी पॉलिसियों के सबब सिर्फ नब्बे ट्रिलियन डॉलर्स तक महदूद हो गया है। चीन मुआशी मैदान में अमेरिका को शिकस्त देने के बाद अब फौजी सलाहियत में तेज़ी से इजाफा करने में मसरूफ़ है।
कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक सात लाख नवासी हज़ार एक सौ पचपन अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद पच्चीस करोड़ चौंसठ लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ बहत्तर तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात इक्यावन लाख पचास हज़ार तीन सौ इकसठ हो गई, जबकि तेईस करोड़ सोलह लाख चौरासी हज़ार नौ सौ तीन कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक सात लाख नवासी हज़ार एक सौ पचपन अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद चार करोड़ तिरासी लाख अट्ठानवे हज़ार चार सौ पचपन हो चुकी है। एक अरब से ज़ायद आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से चार लाख पैंसठ हज़ार बयासी हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा तीन करोड़ चवालीस लाख नवासी हज़ार छः सौ तेईस मरीज सामने आ चुके हैं। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात तिहत्तर हज़ार चार सौ अट्ठाईस तक जा पहुंची हैं, जबकि केसेस पिचासी लाख तीन हज़ार दो सौ बीस हो चुके हैं। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में अट्ठानवे नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात आठ हज़ार आठ सौ इक्कीस रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद पाँच लाख उनचास हज़ार तीन सौ सतहत्तर तक जा पहुंची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.